हलो प्यारे बच्चों मैं सुसील कुमार फिर आपके साथ हाजिर हूँ एक नई वीडियो में हमने पहले इस लेसन का एवरी ड्रोप काउंट लेसन के दो पार्ट पढ़ चुके हैं उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तिसरा पार्ट हम बना रहे हैं तिस लोग क्या क्या करते हैं चलिए हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में पढ़नेंगे कि कैसे लोगों ने अपने पानी की शमश्याएं दूर की हैं चलिए डिस्कस करते हैं लेट्स स्टार्ट यहां पर दो ओल्ड वैल है पुराने कुए हैं जहां पुनीता रहती हैं हर ग्रांड मदर से थैट अबाउट 15-20 एर एगो देर वाज वाटर इन दीस वैल यानि जहां पुनीता रहती हैं उसकी दादी मा कहती हैं पंदरा से 20 साल पहले यहां इन कुओं में पानी हुआ करत अब यह कुए सुख गए हैं यानि कुए और बावडी सुखने के क्या कारण है वाटर इस बिंग पंट अप फ्रों अंडर दे ग्राउंड विद्ध हैल्प ओफ इलेक्रिक मोटर्स जो इलेक्रिक मोटर्स से उनकी सहता से पानी को बाहर निकाल लिया जाता है जिसके कारण जो पानी है उसका लेवल क्या जा रहा है नीचे जा रहा है जिन जो पानी लेक्स में जीलों में घटा होता था वो भी अब कुलेक्ट नहीं हो पाता है क्योंकि आसपास में घर वगेरा बन गए हैं बिल्डिंग्स वगेरा बन गई है जो वर्षा का पानी है वो अब कुले में क्या होगा बिटा पानी इजली नहीं जा पाएगा यानि ग्राउंड वाटर ज्यादा नहीं हो पाएगा यदि लेक्स बगएरा तलाव बगएरा में पानी सूख गया तो the soil around trees and parks is not covered with cement होने कारण जो पानी है बह जाता है ना कि जमीन के अंदर जाता है यह भी एक कारण है is there some other reason for this कैस के लिए और भी कारण हो सकते हैं हो सकते हैं cutting of tree हो सकता है आपको भी एक कारण लेकर मुझे comment box में बताना है चला है story today आज की कहानी let us see the different way in which people manage water today हम देख रहे हैं page number 57 पर discuss करे कि क्या आज कल लोग किस तरीके से उनके घर में पानी आ रहा है आपको क्या करना है आपको यहां पर इस पेस पर आपके घर में जिस तरीके से पानी आता है उस तरीके पर निसान लगाना और अपनी कोपी में ड्रा करके नीचे वही लाइने लिखनी है एक जल बोर्ड का ट वी हव टू स्टेंड इन एक्यू लोंग क्यू तो गेट वाटर फ्रॉम ड़ टेंकर हमें क्यू में यानि लाइन में लगकर पानी लेना पड़ता है बहुत अभंबिलम भी लाइन लग जाती है पीपल एट टाइम्स हैव फाइट आवर वाटर लोग सारा दिन पानी के उपर जगड़ते रहते हैं लगबग क्या होता है कि जब ऐसा ऐसी स्थिति बनती है तो लोग पानी के लिए दोड़ते हैं कोई पहले पोचता है कोई लेट पोचता है यदि किसी को पानी नहीं मिलता है तो लड़ाई भी करता है क्या आपके कलोनी में भी ऐसा होता है तो आपके भी क्या करना है अपनी कोपी में लिख कर और यहां पर ठिक करके अपनी कोपी में लिख कर और यह पिक्चर बनानी है second यह गरल है यह कहती है we fill water from the well the nearby well dried up a year ago हम पानी लेते हैं कुवे से और हमारे पास का जो कुवा था वो क्या हो गया अब एक साल से सूख गया है now we have to walk hard to reach the other well अब पानी के लिए हमें प्रोस वाले कोवे पर जाना पड़ता है यानि दुसरे कोवे पर जाना पड़ता है we are not allowed to take water from some of the well because of our cast कई वो पर तो हम पानी नहीं ले सकते हैं वहां हमारी cast वालों को पानी नहीं दिया जाता है तो ये भी बेटा एक गल्त बात है इनके साथ भी क्या हो रहा है अन्याय हो रहा है क्या भी पानी के उपर सबका अधिकार आपको ही पता है तो इसमें cast वगारा कुछ वो नहीं होता हमें कभी cast कास्टिजम नहीं करना चाहिए हम सब इंडियन है यदि आपके साथ आपके प्रोस में ऐसा होता है तो अपने पापा अपनी मम्मी या दोस्तों के साथ मिलकर इसके किलाफ हमेशा आवाज उठानी चाहिए क्योंकि पानी के उपर सबका अधिकार है we get water at home for half of an hour हमें पानी मिलता है दिन में आदे गंटे और directly हमारे tank में आता है we fill this the tank in the tank हम इसको पानी को टैंक में भर लेते हैं and use all the day all day हम सारा दिन इसको ही फिर यूज करते है sometime it is dirty ये tank है और इस टैंक में ये पानी डिरेक्ट आ ये पानी भर लेते हैं और फिर दिन में इसी टैंक से पानी यूज करते कभी कभी ये गंदा भी आ जाता है यहां पर ये क्या बता रही है ये लड़का क्या बता रहा है देरी जाए hand pump nearby but the water that we get from it is salty हमारे आसपास में head pump लगा हुआ है हम इसी से पानी लेते हैं और इसका प water for drinking की हमें पीने के लिए पाने तो खरीदने ही पढ़ता है यानि इनको भी बहुत समश्या है we get water from our tap हमें all day long हमें पानी हमारे taps में मिलता है यानि हमारे नलके इनोंने इनका tap में 24 आवर पानी रहता होगा लेकिन यहां पर कोई समश्या नहीं है इनको लेकिन यहां देखते हैं we have put a pump directly in gelboard pipeline हमने gelboard की pipeline में pump लगा लिया directly now we don't have any problem देखो इन्होंने pipeline में directly pump लगा लिया यह भी क्या है यह गल्द बात है हमें gelboard से क्या करके बात करके connection लेना चाहिए ऐसा नहीं है कि हम direct gelboard की pipeline में क्या लगा ले connection लगा ले और connection लगाना क्या है कि गयर कानुनी तरीका है इससे आपके production क्या हो सकती है पाने की कमी हो सकती है यहाँ पर क्या कह रहा है यह लड़का यह लड़का कह रहा है we have put a motor on pump up the water from the borwell यह कह रहा है हम तो पानी borwell से लेते हैं हमने motor लगा ली है but there is no electricity so what do we do हमने motor तो लगा ली है लेकिन यहां light इनी रहती है motor जब light आती है तब ही हम क्या करते हैं पानी फिल कर पाते हैं नहीं तो पानी के बिना हम भी रह जाते हैं फिर इसके लिए और कोई इलाज भी नहीं है light इनी होगी तो pump का क्या काम यहाँ पर यह लड़की बता रही है we get water from the canal itself हम पानी directly canal से लेते हैं यहां पर आपको क्या कह रहा है everyone has right to live सभी को जीने का अधिकार है yet is everybody getting enough water to live or enough water to drink सभी को जीने का अधिकार है और फिर फिर भी लोगों को क्या है पानी पीने के लिए सबको नहीं मिल पाता why it is that some people have to buy drinking water लोग क्या कर रहे हैं पानी क्यों खरीद रहे हैं पीने के लिए वेटा जब पानी नहीं उनको मिलेगा पीने वाला तो पानी खरीदेंगे क्या आपको यह पसंद है यह मलब सहनी है यह लोगों को पानी खरीद कर पीना पड़े यह अच्छी बात है water on this earth is for all one and all सबका अधिकार है पानी पर जो प्रत्वी पर जितना पानी है सबका उसके उपर अधिकार है some people draw out water from ground by deep borewell कुछ लोग जमीन से पानी निकालते है गहर यह मलब borewell खोद कर how far it is correct यह कितने हद तक सही है कितने हद तक यह है सही है have you ever seen this क्या आपने ऐसा देखा है why do some people is pumped directly in जलबोर्ड pipeline कुछ लोग जलबोर्ड की pipeline में direct क्या कर लेते हैं send लगा लेते हैं यानि वहाँ पर connection लगा लेते हैं what problem would be would other people face due to this इसके कारण लोगों दूसरे लोगों क्या समस्चा होते है do you have any such experience क्या आपको एक कुछ experience है इसके बारे में इसके answer में लिखेंगे it is true that today everybody is not not getting enough water due to security of drinking water some people have to buy it क्या कह रहा है यह सही है कि आजकल लोगों को क्या है पीने के लिए पानी उतना नहीं मिल रहा है जितना उनको चाहिए और फिर पानी कमी होने का लोगों को क्या पीने का पानी खरीद कर पीना पड़ता है think must do be like this some people draw water from the ground by deep boring कुछ लोग क्या करते हैं बोर खोद कर निकालते हैं यह है एक इट इस ए रोंग प्रैक्टिस यह है एक गल्त बात है इट इस नोट ओनली deprives other people of water but also effect the environment गहरे बोर वैल खोद कर पानी निकालना यह दूसरे लोगों को तो पानी कमी करता ही है और environment को भी नुकसान पहुचाता है इन माई कलोनी, many people do this मेरी कलोनी में ऐसे लोग हैं जो ऐसा करते हैं some people also put a pump in gelboard pipe कई लोगों ने तो क्या कर रख़ा है विजलबोर की pipe में ही पानी वहां से पानी लेते है इसके कारण क्या होता है जलबोर्ड में के पानी को चोरी करते हैं तो उससे कारण दूसरे लोगों को पानी कमी होती है I also have had such experience मेरा भी कुछ ऐसा ही experience है We often suffer due to such practice by some of our neighbors ये बता रहा है कि हमारे भी पास में कुछ neighbor हमारे प्रोसी है वह ऐसा कर लेते हैं ये क्या है एक गल्त बात है यहाँ पर देख रहे हैं पानी का बिल पानी का बिल है जो उस पर कुछ नाम लिखा हुआ है ये दिल्ली जलबोर्ड से आया है नीचे लिखा हुआ है दिल्ली सरकार और यहाँ पर 368 रुपे का बिल आया हुआ है rounded यहाँ पर हम देखते हैं यहाँ पर maintenance का भी कुछ खर्च लगा हुआ है तो कई बार क्या होता है civil maintenance और pipeline maintenance में उसका भी बिल हमें इसी बिल में maintenance का बिल भी देना पड़ता है यह नाम पर किस के आया है यह नाम आया है महमद उमर के नाम पर और डक्टर महमद सोयब के नाम पर यह बिल आया है यहाँ पर question है Do you get water bill at home find out from where it is sent क्या आपके घर में भी पानी का बिल आता है और इसे कौन भेजता है Yes, we get water bill at home हम भी bill प्राप्त करते है जैसे मैं दिल्ली में रहता हूँ तो मैं लिखूंगा यहाँ पर believe in दिल्ली and show get our bill from दिल्ली जलबोर और हमें कहां से bill मिलता है पानी का दिल्ली जलबोर से यदि हम दिल्ली जलबोर की pipeline में क्या करेंगे pipeline से पानी लेंगे तो वो हमें bill जरूर भेजेंगे आगे question है why do you think दिल्ली सरकार government of दिल्ली is written under the दिल्ली जलबोर दिल्ली जलबोर क्यों लिखा रहता है दिल्ली सरकार क्यों लिखा रहता है दिल्ली जलबोर के bill के नीचे आपने देखा bill पे दिल्ली जलबोर दिखा रहता है दिल्ली सरकार is written under दिल्ली जलबोर विकोज दिल्ली जलबोर इसे subsidiary of दिल्ली government क्या कहेंगे government of दिल्ली कह सकते हो या दिल्ली government की subsidiary है कौन दिल्ली जलबोर मान लिजी आप UP में रहते हैं तो UP की subsidiary क्या होगी यूपी गुर्मेंट की сбcisaidory होगी यूपी जलबोर्ड आप MP में रहते हैं तो MP g minimum Mercy की वो सबसीडिory होगी यानि ये कि काई होगी इसलिए यदि हम किसी भी सेवा अब परियोग करते तो उसका मंतरल्य का मंतरल्य और फिर मतर अल्ले के बाद क्या आता है उस सरकार का नाम जैसे यहाँ पर है it can be done there are some group that work hard to bring water to people or different area areas की हम अब में आसपास में क्या देखते हैं यहाँ पर कुछ group है और क्या करते हैं पानी के लिए वो आसपास में area में जहां difficulty होती है उसके लिए बहुत कारिया करते है they ask the elders वो बड़े से पूछते हैं about the water arrangement in their times आप मुझे हमें बताइए उनके जो बड़े बुड़े हैं उनसे पूछते हैं आपके टाइम में पानी की क्या arrangement थी they rebuild the old lake वो पुरानी जी लोगो क्या करते हैं दुबारा rebuild करते हैं दुबारा बनाते हैं and jord और jord को और lakes को पुराने जो है उनको दुबारा बनाते हैं and also build new one और ने भी खोड़ डालते हैं let us see how the group called एक group है जिसका नाम है तरून भार्थ संग help डरकी माई एक डरकी माई नाम की एक ladies थी दरकी माई उसकी help तरून भार्थ संग ने कैसे की यहाँ पर एक डरकी माई की picture है यह देखिए दरकी माई है आपको लेक के पास खड़ी वी है this is दरकी माई she live in a village in the अलवर डिस्टिक यह दरकी माई है और यह अलवर डिस्टिक के एक गाउ में रहती है जो की अलवर कहां में है राजस्तान में राजस्तान में पाने हमने पड़े ही रहे है पाने की बहुत कमी होती है the women of the village used to spend an entire day looking after their home and animals यहां की ओरते हैं दिन में तो घर को और पसुन को समालती है sometimes it took them all night to pull water from the wells for the animal delightful now they had to leave the village they had to leave the village के बारे में सुना था and उनको क्या कहा ask for help उनको उनसे help मांगी भी हमारे इदर ये problem है कर पर हमारी help करें together the people from the group and the village decide to make a lake जो तरुम भार्त संग है उनके लोगों ने और गाउं के लोगों ने वहां पर मिलकर एक खुदाई की और क्या कर डाला एक लेक का निर्मान कर डाला the problem of food and water for the animal is now less अब जो problem थी वो बहुत कम हो गई है people get more milk इससे लोगों को दूद की भी अच्छे से प्राप्ती हो रही है और उनको earning आनी start हो गई है they have started earning more यहाँ पर जो question है वो आपको खुद से करने है इस वीडियो में इतना ही अगले वीडियो में हम फिर दुबारा मिलेंगे एक नए lesson के साथ thank you have a nice day bye bye take care